Assalamu viewers, my name is Rizwan Cheema and welcome back with another video of Capital Smart City. This video is about the main R1 road और R1 road basically एक प्राइम रोड बनता है कनेक्टिविटी के लिहाज से। क्यों? क्योंकि R1 road वाहिद रोड है जो कनेक्ट करता है capital smart city overseas district one को with the main Chakri road. तो इस रोड के हवाले से बताऊंगा कि इस रोड पे कितना काम हो गया और इसके अलावा यही R1 road basically connect करता है जितने भी ब्लॉक्स हैं, जिनमें block A B C D E F, ये जो ब्लॉक्स हैं इनको कनेक्ट करता है आपस में with the main Chakri road again. तो इस रोड के बारे में सबसे पहले देखते हैं सैटेलाइट इमेजेस पे कि ये मैप पे कहाँ एग्जिस्ट करता है, इस रोड के क्या चेंजेस आए गुजरे हुए दिनों में। इस वक्त अपनी स्क्रीन पे Capital Smart City का मास्टर प्लान देख सकते हैं और इस मास्टर प्लान में जो लोकेशंस की वीडियोस मैं पहले बना चुका हूँ वो मैंने उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो जो बेसिकली SITE 16 के हवाले से है, ये साइट है जो मेन R1 road है या internal ring road of capital smart city, जो ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट वन को बेसिकली कनेक्ट करता है with the main Chakri road, जैसे मैं वीडियो के स्टार्ट में बात की थी। करंट एंट्रेंस जो है वो स्मार्ट सिटी की वो यहाँ से है, इस गेट से। तो इस गेट का डायरेक्टली कनेक्टिविटी इस रोड के साथ है। R1 road की अगर मैं विड्थ की बात करूँ तो ये सिक्स लेन रोड है, 180 फीट इसकी विड्थ है और इस R1 road के थ्रू ही overseas district one basically connect करता है Executive Block से भी और मेन चक्री रोड से भी। करंट एंट्रेंस जो ये वाली है जो आप स्मार्ट सिटी में विजिट करते हैं तो इसी रोड को यूज़ करते हैं और आने वाले दिनों में जो मेन Executive Block की एंट्रेंस बनेगी वो ये वाली 180 फीट रोड यहाँ से कनेक्ट करेगी इस पार्ट को, तो ये मेन गेट बनेगा जो चक्री रोड पर होगा, यहाँ से कनेक्टिविटी के लिए भी ये R1 road इस्तेमाल होगी। और तीसरी अच्छी बात R1 road की ये है कि यही R1 road basically connect करती है इस पार्ट को with the main 400 feet wide wide boulevard जो कनेक्ट करेगी मेन इंटरचेंज के साथ। तो अब देखते हैं कि ये एरिया कुछ अरसा पहले सैटेलाइट पे कैसा दिखाई देता था। तो उसकी बात करें तो ये इस वक्त आपके सामने करंट सैटेलाइट की इमेजेस हैं। ये twenty fifth of May twenty twenty की अपडेट इमेज है जो आप गूगल अर्थ पे घर बैठ के खुद भी टैली कर सकते हैं। अब मैं इसको बैक करता जाऊंगा तो आपको नज़र आता जाएगा कि ये, बल्कि मैं स्टार्ट शुरू करता हूँ कि पहले ये एरिया कैसा दिखाई देता था और अब आज की डेट में ये एरिया कैसा दिखाई देता है। इनिशियली ये एरिया सारा कुछ यूँ था, रॉ लैंड थी। ये है twenty eighth of March twenty twenty eighteen की अपडेट सैटेलाइट इमेज। और अभी आप आगे करते जाएँ तो ये जो करंट इमेज है ये बनती है आपकी जून ट्वेंटी एटीन की। बस आगे देखते जाएंगे आपको एरिया नज़र आता जाएगा इसमें क्या चेंजेस आए हैं। ये बेसिकली ये R one road appear हो, जो ब्लैक वाली ये लाइन नज़र आ रही है ये R one road है। इसके बाद नेक्स्ट देखें तो उस इमेज में ये R one road यहाँ से लेके यहाँ तक कनेक्टिविटी ऑलमोस्ट क्लियर हो गई है। उसके बाद नेक्स्ट इमेज में देखें, ये जो अभी करंट इमेज आप देख रहे हैं ये twenty second of April twenty twenty की इमेज है और ये लास्ट इमेज है जो basically second last image, sorry ये लास्ट इमेज है जो करंट इमेज है अभी ये twenty fifth of May twenty twenty की अपडेट इमेज है जो गूगल अर्थ पे आप खुद भी घर बैठ के टैली कर सकते हैं। ये R one road यहाँ से स्टार्ट होता है ई ब्लॉक के साथ से। ये वाला पार्ट मिसिंग है जिसमें लास्ट वीडियो में लोगों ने कमेंट किया था कि जो ग्रीन वाला पार्ट नज़र आ रहा है क्या ये लैंड एक्वायर्ड नहीं है, तो इसी एरिया के मैं आपको ड्रोन फुटेज दिखाऊंगा तो आपको आइडिया हो जाएगा कि ये वाला पार्ट किस तरह किस ब्लॉक में शामिल होता है।
इस वक्त हम स्क्रीन पे Capital Smart City में सेवन्थ ऑफ सितंबर 2020 की अपडेट जो लाइव ड्रोन फीड है आप देख सकते हैं। जो मैंने पॉइंट मार्क किया ये बेसिकली मोटरवे के साथ साथ जब मोटरवे से गुजरते हैं चक्री रोड इंटरचेंज के लिए तो ये जो पहाड़ वाला पार्ट है ये बिल्कुल capital smart city block F की दूसरी तरफ जो पांडा डिस्ट्रिक्ट बनेगा उसके साथ एडजस्टेंट है। ये basically R one road centre में आपको नज़र आ रहा है, यही आर वन रोड जो मैंने अभी आपको सैटेलाइट पे दिखाया है, यही कनेक्ट करता है ई ब्लॉक को जो करंट ट्वेंटी ट्वेंटी में जिसका पोजीशन मिलना है, डी ब्लॉक को जो अभी जहाँ से मैंने ड्रोन फ्लाई किया है लेफ्ट साइड भी सारा डी ब्लॉक है, डी जो एक ओवरसीज़ कंपनी को ट्रिवलिस विलास के लिए दिया गया है, यहाँ पे विलास बना के वो सेल कर रहे हैं स्मार्ट विलास के नाम पे। उसके बाद जो ब्लॉक सी ब्लॉक बी जहाँ पे दस मरला के प्लॉट हैं और जहाँ पे कनाल के प्लॉट्स हैं। ये जो रोड आपको सेंटर में नज़र आ रहा है कुछ काम हुआ जहाँ पे बल्कि अभी कटिंग का काम चल रहा है। ये वाला पार्ट जो मैंने लास्ट वीडियो ब्लॉक ई की बनाई थी आज से थ्री वीक्स पहले, तो उसमें बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि जो ग्रीन वाला पार्ट है जो शायद ये लैंड एक्वायर्ड नहीं है, शायद इसलिए ऐसा है। तो जब लैंड एक्वायर्ड की जाती है वो चंक्स में नहीं की जाती, वो पचास कनाल, सौ कनाल या बीस कनाल, तीस कनाल इस तरह एक्वायर नहीं की जाती। लैंड को पहले जो एक्वायर किया जाता है, जब ख़रीदा जाता है तो बड़े चंक बड़े पार्ट होते हैं, let's say six fifty kanal, seven hundred kanal, eight hundred kanal. तो ये सारी जो लैंड आपको नज़र आ रही है सारी एक्वायर्ड लैंड है जो ओवरसीज़, बल्कि जो मैप लॉन्च कर दिया गया है overseas district one executive one का, तो डेफिनेटली ये लैंड एक्वायर करने के बाद ही मैप अप्रूवल के लिए जाता है, जिसको आरडीए की तरफ से एनओसी मिला था जब इशू हुआ था, तो डेफिनेटली अप्रूव होने के बाद ही मिला था। तो ये लैंड डेफिनेटली एक्वायर्ड है जिसके डॉक्यूमेंट्स आरडीए में सबमिटेड थे तो एनओसी इशू हुआ था। इस वक्त आप ब्लॉक ई में जो आर वन का जो कनेक्टिंग पार्ट है वो देख सकते हैं, और उससे पीछे जहाँ पे कुछ आपको कच्चा रास्ता नज़र आ रहा है पीछे की तरफ से, ये ब्लॉक एफ की तरफ जाता है। और बहुत सारे लोगों ने ब्लॉक एफ का भी पूछा था कि ब्लॉक, ये अब जो फुटेज देख रहे हैं इनफैक्ट स्क्रीन पे जो मैंने मार्क किया अभी, ये ब्लॉक एफ की फुटेज है। और ब्लॉक एफ के साथ बिल्कुल ये ब्लॉक ई है और ब्लॉक ई के शुरू वाला पार्ट है जो अभी नॉन डेवलप, पार्शली डेवलप कह लें कह लें कि सिक्सटी फोर्टी की रेशो, जो रोड है वो थोड़ा सिक्सटी परसेंट डेवलप्ड है, बाकी जो पार्ट है वो फोर्टी परसेंट डेवलप्ड है आउट ऑफ हंड्रेड। तो डेफिनेटली इसमें भी बहुत सारा काम रहता है और पोजीशन के लिए डेफिनेटली जब तक काम मुकम्मल नहीं होगा तो यहाँ पे पोजीशन हैंड ओवर नहीं किया जाएगा। तो अभी इस पॉइंट से ई ब्लॉक से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं टिल ब्लॉक ए इस रोड पे कितना काम हुआ है। और साथ साथ मैं आपको बताता जाऊंगा कि लेफ्ट साइड पे और राइट साइड पे जो ब्लॉक्स बन रहे हैं उनमें कौन से ब्लॉक्स हैं और उनकी development कहाँ तक पहुंची है, आप खुद भी लाइव सेवन्थ ऑफ सितंबर की ये वीडियो में देख सकते हैं। इस वक्त अपनी स्क्रीन पे overseas district one block D और ब्लॉक ई के दरमियान वाला जो पार्ट है आर वन रोड का जो अभी नॉन डेवलप है और आने वाले टाइम में जब डेवलप होगा डेफिनेटली इसकी मैं वीडियो शेयर कर दूंगा। इस ब्लॉक डी के लेफ्ट साइड पर अगर बात करें, यानी कि इस आर वन रोड के लेफ्ट साइड पे इस पार्ट में जो है वो बेसिकली चहान डैम के सराउंडिंग में जो भी चीज़ें बनेंगी, जिनमें फैशन बुलेवर्ड है, जिसमें रिवॉल्विंग रेस्टोरेंट्स हैं, जिसमें सिनेमाज हैं, जिसमें बाकी अपार्टमेंट हैं जो वाटर बॉडी फ्रंट होंगे, वो वाले अपार्टमेंट्स इस पार्ट में वो वाला पार्ट डेवलप किया जाएगा। अभी फॉर the time being यहाँ पे कोई काम नहीं हुआ और आने वाले दिनों में जब काम होगा डेफिनेटली उसकी development की अपडेट्स मैं शेयर कर दूंगा। राइट से आप राइट साइड पे आपको ट्रिवलीज ब्लॉक नज़र आ रहा है और ट्रिवलीज ब्लॉक में जो villas बन रहे हैं इस वक्त फाइव मरला एंड टेन मरला के जो ओवरसीज़ एक यूके बेस्ड कंपनी है जो ये डेवलप कर रही है और इनकी आ, कुछ मॉडल villas हैं जिनका ग्रे स्ट्रक्चर भी रेडी हो गया और कुछ की तकरीबन आठ आठ फुट दीवारें बन गई हैं आने वाले। बल्कि मैंने इसकी लास्ट वीडियो शेयर की थी डी ब्लॉक की, मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट साइट वीडियो में इसकी जब दिखाऊंगा तो डेफिनेटली आप देख लेंगे, कंपेयर कर लेंगे कि किस वक्त कितना काम हुआ है। अभी आगे आप राइट साइड पर जो चीज़ देख रहे हैं वो ब्लॉक सी है। ब्लॉक सी में जो आ, दस मरला के प्लॉट्स हैं, कुछ कार्नर प्लॉट्स हैं जो बारह मरला के हैं और सी ब्लॉक के ऑपोजिट साइड पे जहाँ पे आपको कुछ रेत नज़र आ रही है और इसके लेफ्ट साइड वाला जितना पार्ट है ये चहान डैम के साथ वाला पार्ट है, जहाँ पे मैंने आपको बताया कि आ, कुछ ऐसी चीज़ें बनेंगी जो बेसिकली प्योरली एंटरटेनमेंट रिलेटेड होंगी, क्योंकि ये वाला एरिया काफ़ी ज़्यादा हाई लग्जरी कंसिडर किया जाएगा in the future long run में। और राइट साइड पे जो आपको कुछ डिगिंग नज़र आ रही है और डिगिंग के साथ कुछ villas मस्जिद के साथ भी नज़र आ रहे हैं। villas जो हैं बेसिकली ये दस मरला के villas हैं जो ब्लॉक सी में बन रहे हैं और जहाँ पे आपको कुछ ब्लॉक सी में मस्जिद के सामने डिगिंग नज़र आ रही है, ये वाला जो पार्ट है बेसिकली ये दस दस कनाल के दो प्लॉट्स हैं जिन पे कंस्ट्रक्शन हो रही है और आने वाले दिनों में यहाँ पे offices plus apartment plus shops होंगी जो लॉन्च की जाएंगी। May be end of September और अर्ली अक्टूबर जब इसकी लॉन्चिंग या साइट पे एक इवेंट होगा, जैसे आप लोगों से मैंने पहले बहुत बात की है कि जब यहाँ पे इवेंट होगा साइट पे तो उस इवेंट में प्रॉपरली इन चीज़ों की लॉन्चिंग की जाएगी। अभी फॉर the time being वो इवेंट की कोई एग्जैक्ट डेट अनाउंस नहीं की गई, तो जब वो अनाउंस होगी तो मैं डेफिनेटली उसके बारे में आपको बता दूंगा। इस पार्ट ऑनवर्ड ब्लॉक ए तक आपको राइट साइड पे अगर देखें तो आपको प्रॉपरली फुट पाथिंग भी नज़र आ रही है। जो सेंटर में स्ट्रीट लाइट्स वाला पार्ट है ये तो प्योरली वो उन्होंने प्लांटेशन की है। राइट साइड पे जो अपार्टमेंट्स के बेसिकली लोअर ग्राउंड फ्लोर से आप जो ग्राउंड फ्लोर है उस पर काम भी हो रहा है मस्जिद के सामने। और इस पार्ट से बेसिकली जो कनेक्टिंग पार्ट है ये है चक्री रोड की तरफ जो आप करंट एंट्रेंस यूज़ करते हैं। कोई भी इंडिविजुअल आज की डेट में अगर स्मार्ट सिटी में विजिट करता है तो वो इसी रोड से एंटर होके ओवरसीज़ वन ब्लॉक सी के सामने नमूदार होता है, या जहाँ से जो भी आप कह लें। बेसिकली ये रोड है जो कनेक्ट करती है चक्री रोड को स्मार्ट सिटी में। तो आप स्मार्ट सिटी में किसी भी जगह से एंटर हो तो कनेक्टिंग डायरेक्टली कारपेटेड रोड यही है, तो अल्टीमेटली हमने पहुंचना इसी जगह पे है। इसके बाद अगर बात करें राइट साइड पे ब्लॉक की, तो राइट साइड वाला जो ब्लॉक है ये ब्लॉक बी है, जिसमें सिर्फ सिर्फ और सिर्फ एक कनाल के प्लॉट्स हैं। और एक कनाल के प्लॉट्स के अलावा यहाँ पे दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि यहाँ पे एक स्कूल बन रहा है जिसका साइज़ सिक्स कनाल है और जिसके ग्राउंड प्लस थ्री यानी फोर फ्लोर ऊपर और एक लोअर ग्राउंड, टोटल पाँच फ्लोर्स का ये स्कूल है जिसकी ग्रे स्ट्रक्चर यहाँ चुनाई वाला काम कह लें कंप्लीट हो गया है। और आने वाले दिनों में जब उस पर प्लस्तर और बाकी काम होगा तो डेफिनेटली मैं उसकी वीडियो भी शेयर कर दूँगा। और बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड आगे जो मैंने जहाँ पे आपको कुछ मशीनरी डंपिंग करते हुए नज़र भी आ रही है, फिलिंग करते हुए, ये वाला जो पार्ट है, ये जो पार्ट है ये कनेक्ट करता है, ये Executive Block और Overseas Block के दरमियान में डिवाइडर रोड है जो कनेक्ट करता है। ये रोड आपको लेफ्ट साइड पे जहाँ पे अभी आप गिम्बल की रोटेशन देख सकते हैं, ये कनेक्ट करेगा with the main चक्री रोड एंट्रेंस और चक्री रोड की जो एंट्रेंस होगी वो स्मार्ट सिटी की जो मैंने मार्क कर दिया है बेसिकली एग्जेक्टिव एंट्रेंस कहलाएगी और इसकी 180 फीट विड्थ होगी और इस पे ही स्मार्ट सिटी का जो चक्री रोड पे मेन गेट बनेगा वो यहीं पे होगा। तो ये बेसिकली ओवरऑल रोड्स की आज की वीडियो थी कि R one road पे कितना काम हुआ, R one road जहाँ से कनेक्टिंग रोड है जो बाकी रोड को कनेक्ट करता है उस पर कितना काम हुआ है। अभी यही वीडियो के आखिरी पार्ट में मैं कुछ आपको ओवरऑल ब्लॉक्स का व्यू देता हूँ कि जो आ, काम हो रहा है और इसके बाद स्टार्ट करते हैं जी जो लास्ट वीडियो में कुछ लोगों ने क्वेश्चंस पूछे थे उसके हवाले से मैं आंसर करने की कोशिश करता हूँ कि लास्ट जो उनके ज़हन में सवालात हैं उनको आंसर करने की कोशिश करना। The best of my knowledge, ये कोई ऑफिशियल रिस्पॉन्स नहीं है सोसाइटी का, ये मेरे नॉलेज के मुताबिक है, इसमें गलती भी हो सकती है, चेंजेस भी हो सकते हैं। ज़ाहिर सी बात है सोसाइटी के अपने बायलॉज हैं, उन्होंने मुझसे पूछ के डेवलपमेंट नहीं करनी, तो मैं जो मेरे नॉलेज में बेस्ट चीज़ होगी मैं आपके सामने वो शेयर करूँगा। तो सबसे पहले क्वेश्चंस लेते हैं जी, देखते हैं कि जी क्वेश्चन लास्ट वीडियो के थे वो कौन कौन से थे। आस्क मी सीरीज़ का सबसे पहला सवाल जो है वो ये है कि any model villa ready of two kanal that is by Mohammad Rashid. नहीं राशिद साहब, कोई टू कनाल का विला अभी तक रेडी नहीं है, सिर्फ जो गोल्फ कोर्स में villas बनने हैं उनका एक मॉडल विला बन रहा है, वो आप विजिट कर सकते हैं। बाकी Executive Block डी में पोजीशन कब तक दिया जाएगा? गुलाम खान, गुलाम भाई Executive Block डी में पोजीशन ट्वेंटी ट्वेंटी में तो एक्सपेक्टेड नहीं है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन की एग्जैक्टिव एग्जैक्ट डेट्स नहीं आई, जब वो आएंगी तो डेफिनेटली मैं आपको गाइड कर दूंगा। नेक्स्ट जितने भी सवाल हैं वो बेसिकली ब्लॉक एफ और ब्लॉक एल के हवाले से हैं। तो ब्लॉक एफ जो है बेसिकली इसका पोजीशन ट्वेंटी ट्वेंटी में नहीं मिलेगा, जो सोसाइटी ने टेंटेटिव डेट्स बैलेटिंग वाले दिन बड़ी स्क्रीन पे अनाउंस की थी, जो उनमें ब्लॉक एफ और ब्लॉक एल का नाम नहीं था, पहली रीज़न। दूसरी रीज़न के ब्लॉक एफ और ब्लॉक एल में जिस कैटेगरी के प्लॉट्स हैं मोस्टली सेवन मरला और ट्वेल्व मरला के, तो वो प्लॉट्स जो हैं वो बेसिकली बाद में लॉन्च किए गए थे। पहले स्मार्ट सिटी में जो पाँच मरला दस मरला, जैसे लाहौर की बात कर लें आप तो पाँच मरला दस मरला एक कनाल, सात मरला और बारह मरला के प्लॉट नहीं है। तो स्मार्ट सिटी में भी सात मरला और बारह मरला के प्लॉट्स बाद में लॉन्च किए गए थे, तो इसलिए एफ ब्लॉक और एल ब्लॉक का जो पोजीशन है वो ट्वेंटी ट्वेंटी में तो एक्सपेक्टेड नहीं है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में भी हो, बट मैं मुझे उसका कोई श्योर नहीं है। डेफिनेटली जब सोसाइटी नई टेंटेटिव डेट्स देगी बैलेटिंग वाले दिन तो मैं उसको तब बता सकूँगा आपको। Next question is from Mohammad Salman and he said के kindly let me know about the general block any work or progress. इसके अलावा बहुत सारे लोगों ने मुझसे जनरल ब्लॉक का और भी पूछा था। तो जनरल ब्लॉक बेसिकली जब सोसाइटी ने 2019 के स्टार्ट में Executive Block लॉन्च किया था तो सोसाइटी ने ऑफर दी थी कि जिन जिन लोगों ने जनरल ब्लॉक्स में प्लॉट लिए हैं वो 20 परसेंट जो पेमेंट जमा है उसमें एक इंस्टॉलमेंट ऐड करें तो उनका प्लॉट Executive Block में ट्रांसफ़र हो जाएगा। बहुत सारे लोगों ने तब ये फैसिलिटी अवेल की थी और उनका नाम बैलेटिंग में भी आ गया था, उनके प्लॉट को प्रॉपर नंबर भी अलॉट हो गए हैं। उसके अलावा बहुत सारे लोगों ने मिस किया था तो उनका जनरल ब्लॉक से प्लॉट, जनरल ब्लॉक जो बेसिकली है या तो प्लॉट ब्लॉक हो गए हैं या फिर उन लोगों के Executive Block में ट्रांसफर हो गए हैं। जनरल ब्लॉक आज की डेट में एग्जिस्ट नहीं करता। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी तरह का था कि जी ट्वेंटी परसेंट, हाँ ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल था कि Islamabad को ट्वेंटी परसेंट भी कंप्लीट नहीं किया, लाहौर का प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया। बेसिकली ब्रदर जो Islamabad में काम हो रहा है वो Islamabad में जो मशीनरी यूज़ हो रही है वो रॉ लैंड को कटिंग और फिलिंग वाली ज़मीन है। लाहौर की जो लैंड है वो बेसिकली ऑलरेडी लेवल्ड लैंड है, तो वहाँ पे मशीनरी और यहाँ की मशीनरी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। वो दूसरा काम है, ये दूसरा काम है। तो कभी भी आप प्लम्बर का काम जो है इलेक्ट्रिशियन से नहीं करवाते, इलेक्ट्रिशियन काम प्लम्बर से नहीं करवाते, तो डेफिनेटली दोनों के डिफरेंट डिपार्टमेंट हैं। तो लाहौर का जो प्रोजेक्ट है, इसका प्रोजेक्ट है, दोनों आपस में डिफरेंट है। At the same time Pakistan में पहले भी डी एच ए लाहौर भी लॉन्च हुआ, Islamabad भी लॉन्च हुआ, पेशावर भी लॉन्च हुआ, कराची भी लॉन्च हुआ, तो उनको भी तो हबीब रफ़ीक लिमिटेड ने डेवलप किया था। मोटरवे पाकिस्तान की एम वन भी बन रही थी, एम टू भी बन रही थी, एम थ्री भी बन रही थी, Lahore to Peshawar, Lahore to sorry Islamabad to Peshawar, Islamabad to Lahore और लाहौर टू फैसलाबाद, वो भी तो हबीब रफ़ीक लिमिटेड डेवलप कर रहा था। तो इसमें ये कोई बड़ी बात नहीं कि ये यहाँ पे प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं किया तो बिजनेस ऐसे ही चलता है। जब यहाँ पे काम हो रहा है तो यहाँ के प्रोडक्ट उन्होंने सेल कर रहे हैं, साथ साथ डिलीवर कर रहे हैं। अब मोस्ट प्रोबेबली सितंबर के एंड या अर्ली अक्टूबर पोजेशन आ जाएगा प्लॉट्स का, जो बहुत सारे ब्लॉक्स हैं उनमें, और उसके बाद डेफिनेटली फिर यहाँ पे routine wise quarterly possession hand over किया जाता रहेगा। तो लाहौर का Islamabad का आपस में डायरेक्टली कोई रिलेशन नहीं है।
Next question by Faisal Mir, what is the development in overseas district on block K and uh, progress in block K, please make a detailed video in that. Actually Faisal भाई, ब्लॉक के की मैंने वीडियो अभी जब मैं सेवन सितंबर को मैंने वीडियो रिकॉर्ड की थी कि आर वन रोड की, तो मैंने block K, block J, block I और ब्लॉक एच की वीडियो भी रिकॉर्ड की है। तो डेफिनेटली आने वाले दिनों में मैं इंशाल्लाह वो भी पोस्ट कर दूंगा, तो वो भी आप देख लीजिएगा। ब्लॉक के में जितना काम हुआ डेफिनेटली आप अपडेटेड वीडियो देख लेंगे सेवन सितंबर की, तो आपको आइडिया मिल जाएगा। Next question from Ahmed Khan, he asked most important water theme park golf course, इस पे काम पिछले तीन साल से स्टार्ट नहीं हुआ, ये कब तक एक्सपेक्टेड है? And side news. Actually golf course और थीम पार्क का अभी तक कोई अनाउंसमेंट नहीं है, तो इन्होंने गोल्फ कोर्स और थीम पार्क को सेल भी नहीं किया, तो कोई लॉजिकल रीज़न भी नहीं बनती कि उसकी अनाउंसमेंट करें कि हम ये डेवलप करें। हाँ अलबत्ता गोल्फ कोर्स में काफ़ी हद तक काम हो रहा है, क्योंकि गोल्फ कोर्स के अंदर जो कैपिटल हिल villas बेचे जाने हैं, जिनके मॉडल villas ब्लॉक ए में तकरीबन टू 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 पेयर्स में बनाए गए हैं। एक कनाल कनाल का पेयर है, एक बारह बारह मरले का पेयर है, चौदह चौदह मरले का, और तीसरा जो है दस दस मरला का पेयर है, तो वो बनाया जा रहा है ब्लॉक ए में। तो डेफिनेटली ये वाले villas जो हैं ये लॉन्च किए जाएंगे कैपिटल हिल villas के नाम से, और बाकी जो है वो आने वाले दिनों में लॉन्च जब अनाउंसमेंट होगी तो definitely I share with you. Second is के सितंबर में इवेंट हो रहा है या नहीं, एंड सेकंड सितंबर में इवेंट पोजीशन में दे दिया जाएगा, थ्री पोजीशन जिनके दिया जाएगा, क्राइटेरिया नोटिफिकेशन आएगा कि क्या कंसेशन। एक्चुअली पोजीशन जो है वो block A B C D J और के, इनका तो डेफिनेटली इस साल के एंड तक हैंड ओवर करना है। सुनने में आ रहा था सितंबर के एंड तक और अर्ली अक्टूबर, अभी एग्जैक्ट डेट सोसाइटी ने अनाउंस नहीं की, लेकिन जैसे ही अनाउंस करेंगे definitely I share with you. Next question is by Hafeez Chaudhary, is there rooftop access of five marla villa? Please make a video of that. Actually Hafeez bhai, there must be and there should be and there will be a rooftop access of five marla villa or any sort of villa. It could be seven marla, ten marla, one kanal or two kanal, because there is an important thing on the roof, that is the overhead water tank. तो दीवार पर टींग के जाता हुआ इंसान बड़ा डिफरेंट अजीब सा लगता है, तो there will be a rooftop access because that is impossible कि आप घर में दो फ्लोर्स बना लें और वाटर टैंक ना बनाएं, तो that is impossible. तो rooftop access is a must thing. Next question is by Arsalan Khan, Intikhab Ali and Aziz Azi. Actually they ask the same question कि ब्लॉक डी और ब्लॉक ई के दरमियान में जो लैंड है वो बेसिकली ग्रीन, लास्ट वीडियो में ब्लॉक ई की जो मैंने बनाई थी उसमें ब्लॉक काफ़ी ज़्यादा ग्रीन वाला पार्ट नज़र आ रहा था, तो क्या वो लैंड एक्वायर्ड है? ब्रदर आज की वीडियो के स्टार्ट में हमने देख लिया जो ब्लॉक डी और ब्लॉक ई के दरमियान जो रोड आपको पिछली वीडियो में ग्रीन नज़र आ रही थी, आज की वीडियो में किस तरह से है, तो डेफिनेटली इस वीडियो का स्टार्ट दोबारा देख लें ताकि आपको आइडिया मिल जाए। तो वहाँ पे कोई ऐसा पार्ट नहीं, क्योंकि लैंड एक्वायर की जाती है तो वो बड़े नंबर में एक्वायर की जाती है। जब मैं वीडियो को स्टार्ट में बताया था कि लेट से वीडियो लैंड एक्वायर करते हुए ये नहीं कहते यार दस कनाल, पाँच कनाल, दो कनाल, तीन कनाल, तो वो लैंड जो होता है वो छः सौ, सात सौ, आठ सौ, हज़ार कनाल इस तरह से एक्वायर की जाती है। तो ये सारी लैंड जो एक्वायर्ड है, जब आने वाले दिनों में इस पर काम होगा तो डेफिनेटली आपको इसका आइडिया मिल जाएगा। Next question is by Noer Kos. He asked, please reply to this question in next video as well. I bought some plots in D H A Lahore and Multan. I can sell them uh, anytime as investment is pure D H A projects except D H A Valley is always considered safest. We can sell our files or plot or huge amount of profit anytime as considered as hot cash. My question is, can we sell our files in C S C easily anytime, or is there resale of uh, C S C as yet? Do you think investors' fear are growing in C S C and whether these fear are rational? Uh, brother, you asked two questions. First of all, you related Capital Smart City with D H A, uh, and let me ask, uh, told you tell you about the story of D H A. D H A is owned by Army Welfare Trust, same institution owned by uh, Army, and that institution also owns Fauji Fertilizers and Askari Bank and many other institutions in Pakistan. So A W T is a well-established institution in Pakistan from the last seven decades. D H A was introduced, introduced back in two thousand one or two, so it's a two-decade old project, and Smart City is hardly a two point five year old project. So you are comparing a two point five year old project with the two-decade old project, that's unfair. So D H A is basically a safest investment because D H A is owned by Army and it's safest in terms of everything. So who developed the D H A? That was H R L. So let's imagine the D H A is the king of real estate industry. So who is the king maker? You can answer yourself. Next question is, the fears are rational? Not actually, these fears are totally rational because uh, Smart City is bringing something in Pakistan which is totally new, even for the D H A. For any luxury living uh, society in Pakistan hasn't offered the smart features. For example, smart features are something which are totally new for Pakistanis, because the smart uh, features are something like to, you're totally controlling your house, you're totally controlling your house, everything in your house with a smartphone. That is the most simplest feature I can explain in words. So after a certain time, and one of the individual also asked that question that uh, only overseas block is getting developed first and executive and general block are lagging behind. So what is the reason? Overseas block is getting developed first because overseas Pakistani are those individuals who are living in different part of the world. Actually, uh, some of them are living in uh, Scandinavian states like Denmark, New York, uh, Norway, Sweden. They are the one who are already using these facilities in their homes. So native town, they are using these facilities. When they coming to Pakistan, Back to their native homeland. So ultimately they're getting the same facility in the term in, uh, in the face of, uh, Capital Smart City. So these facilities are going to be revolutionary, uh, for the local Pakistani. So ultimately when these overseas Pakistani come back to their homeland and got settled here in Capital Smart City, there will be a huge return on investment for those people who came after 2023, 2024, 2025, because at that time Smart City would be much mature, much developed, and rest of the societies won't be able to compare Smart City with their, because their area, Smart City area is huge, it's massive, it's, uh, more than 56,000 kanal initially. Later on they added National Garden 8,000 kanal plus minus, and later on, uh, some land from General Burki 8,200 kanal I guess. So this ample land and developed on the premises on the boundary of capital, uh, on the boundary of capital of Pakistan. So that's a big thing. So Capital Smart City investment, the fears won't be rational, because, uh, you know, ultimately you're going to get the best ROI on your investments. So Smart City, I think, uh, in the future when they develop with the full pace after the interchange and after the possession in many blocks as committed by Malik Aslam Saab in many videos that, uh, we are going to provide possession early before the commitment. So commitment is in 2021. So if they provide the possession in early September or late September or early October, so they would be ahead of their schedule like 14 months. So that's a much leap. So ultimately when they overseas Pakistan come and get settled here, they will get the maximum return. The local would definitely want to buy in overseas block, as today people, many people want to buy in overseas block. They just want to buy, buy in overseas block because overseas Pakistani are living there. Because, uh, uh, in our dealer community there's a simple tagline, sir imagine करें आपका पड़ोसी कनाडा, फ्रांस या जर्मनी का होगा, ना कि लाहौर, पत्तोकी चूनिया, ओकाड़ा का। तो ये बहुत बड़ी लाइन बनती है किसी भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी, किसी भी लोकल पाकिस्तानी को ओवरसीज़ ब्लॉक के रिटर्न के लिए। So you can imagine कि, uh, the profit of, uh, let's say the four marla commercial is around 45 lakh in overseas block. That's massive. And those people who only submitted their 50% of base principal amount hardly submitted 28 lakh rupees and they're getting the return of 45 lakh, that is 200%. So how can I say that Capital Smart City is rational? The fear is rational. Definitely the fear is rational because the return on investment is massive. Thank you. Well viewers, this was it from today. अगर आपको स्मार्ट सिटी में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपके स्क्रीन पे अवेलेबल है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। रिजवान चीमा को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।